नमस्ते दोश्तो आज हम बनाएंगे चना चाट इसे जो मनाने का जो तरीका है बहुत ज़़ादा आसान है और खाने में बहुत ज़़ादा healthy भी हैं तो एक बर आप भी इस थरीके से try जरू करेगा आपको बहुत ज़़ादा पसंदाएगा. तो मैं हैं पूजा सिंग और पूजा इस कॉनर शेयों में आप से भीका स्वागत करती हूँ तो इसे बनाने के लिए मैंने लिये थे आदे कटोरी, चैना, ये काले बाले चैना है इसको जो है मैंने राद पर भी गो लिया था अगर आपको सामको स्नेक्स में मराना हो तो आप इसे सुब़ भी कोके रख सकते हैं अब जो हम एक प्रशे को कर लेंगे उसके अंदर हम चैना को डाल देंगे साथ ही इसमें हम डाल देंगे आदा गलास के करीब पानी ये देखिए हमने डाल दिया है अब इसके अंदर हम डाल देंगे थोड़ा सा नमक जिसी की चैनी के अंदर जो है थोड़ा सा नमक आ जाए बाद में डालने से क्या होगा उसके अंदर चैनी के अंदर जो है नमक नहीं आता है वो उपर-उपर से ही रहता है तो इस टाइम पे हम थोड़ा सा नमक डाल देंगे साथी में डाल रहे हूं दो आलू आप चाहे तो बीने आलू के भी इसे बना सकते हैं अब यह करेंगे दूस्तों हम धकल लगा लेंगे और गैस अन करके इसे हम उबलने के लिए रख देंगे गैस का फ्लेम जो हम मेडियम रखेंगे जिसी कि जो हमारे चना है आलू है अच्छी से बॉयल हो जाएं आप चाहे तो इसकी कॉंटिटी और भी आप बढ़ा सकते हैं अपनी कॉंटिटी के हिसाब से थोड़ सा पानी डाल देंगे और अच्छे से मिला करके इसे जो हम रख देंगे जिसे कि हमारे हम जो मसाले हैं वो अच्छे से फुल भी जाएंगे और जल्दी से भून भी जाते हैं तो यह देखिए हमने चला लिया है इसको हम रख देते हैं अब क्या करेंगे दोस्तों ये देखिए 4-5 सीटी जो हमारी लग गई थी और हमारी जो चैना है वो आलू है वो उबल चुके हैं आप क्या करेंगे हम आलू को निकाल लेंगे और मैं इसे ठंडा करने के लिए क्लिए करूंगे इसके अंदर पानी डाल दूंगे आप चाहे त तो थोड़ देर के बाद भी इसे बना सकते हैं जब ये ठंडा हो जाए लेकिन मुझे इसे टाइम पर बनाना था तो मैं अभी बना रही हूं अब हम गैसान करेंगे और एक पैनिया कड़ाही रखेंगे उसमें एक चमर सरस्तोखा तेल डाल देंगे तेल गरम होने पर आद जलशी यचमर से भी मिला सकते हैं जिए अब इसके अंदर हमें मसालो को डाल देंगे जो हमने बना के रखा था था थोड़ सा पानी भी डाल देंगे जिसकी मसाले जले ने तो ये देखिए हमारे मसाले भी जो है इसके अंदर वो सूखना चाहे है थोड़ दर के लिए हम इसे पकाएंगे फिर इसे हम खुले में छोड़ देंगे जिसे कि मारे जो चना है वो जल्दी से मसालो को अबज़र्ब भी कर लेता है पानी को भी सोख लेता है तो यह देखिए सूख गया है अब क्या करेंगे दोस् करें तो बढ़ानी के रिखेंगे थोड़ी से खीरे जिसे कि हमारा जो चना चाहट है वो बहुत जादा हेली हो जाये तोड़ासा प्यास डाला हमेनी और थोड़ा सा तमाटर भी डाले है और दो हरिमेश भी मैंने डाली है थोड़ी से हरिदनिया पत्त्त डाल देंगे इसक देंगे हम नीम्बू का रस फिर देखिए हमारा जो चनाय चाट है किता ज्यादा टीएश्टी बनता है आप चाय तो इसके में चटनी भी डाल सकते हैं कोई अपनी मन पसंद जो भी आपको पसंद हो उससे भी जो इसका फ्लेवर बहुत ही ज्यादा अच्छा आता है इसे जो तो वीडियो को लाइक और चाहर को सिस्क्राइब जरूर कर दीजेगा तो थैंक्स फर वाचिंग